Hello guys, again welcome you all to my YouTube channel Coding Pedia. Guys आज की वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं related to A N M chapter, ठीक है। आज की वीडियो में आपको रिलेटेड टू अपना हॉस्पिटल और ऑफिस विजिट से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आते हैं, न्यू पेशेंट और एस्टेब्लिश पेशेंट, उनको आप कैसे जल्द से जल्द सॉल्व कर सकते हो, उसके लिए हमें कौन सी गाइडलाइन फॉलो करनी है, आज की वीडियो में आपको वो बताने वाला हूँ, ठीक है गाइस। मेरा रिक्वेस्ट आपसे ये है कि आप मेरा पूरा वीडियो देखिएगा और आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि हमारे ऑफिस विजिट से रिलेटेड या फिर हॉस्पिटल विजिट से रिलेटेड क्वेश्चन जो भी हैं, लाइक न्यू पेशेंट से बेस्ड और एस्टेब्लिश पेशेंट के, उनको आप कैसे जल्द से जल्द सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। यहाँ मैं विद एग्जांपल आपको सारी चीज़ें समझाऊंगा और आपको गाइडलाइन भी समझाऊंगा कि कैसे आप क्या चीज़ फॉलो करोगे जिससे आप अपने करेक्ट आंसर पर बहुत जल्दी चले जाओगे, ठीक है गाइस। तो without doing any further delay let's get start. Guys topic को पढ़ने से पहले हमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। अब देखो, सबसे पहले हमें क्या चीज़ चेक करनी है, हमें ये चेक करना है कि जो हमारा पेशेंट है जो भी आया है ऑफिस में या हॉस्पिटल में, वो हमारा न्यू है या एस्टेब्लिश्ड है। सबसे पहले तो हमें ये पता करना चाहिए, ठीक है। हम जो चेक करेंगे वो चेक करेंगे टाइम या फिर MDM, ठीक है। देखो गाइस, पहले ये क्या था, 2022 में हमें MDM चेक करना पड़ता था, हिस्ट्री चेक करनी पड़ती थी और एग्जाम चेक करना पड़ता था। बट करेंटली क्या है, 2023 में हमें केवल MDM चेक करना है, ठीक है, अगर वहाँ गिवन है तो, ठीक है, और हम टाइम चेक करेंगे वहाँ पे, ठीक है। इन्हीं की बेस पे हम अपने आंसर तक पहुँचेंगे। इसमें देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है गाइस, वो ये है, अगर मान लो हमारे सिनेरियो में दोनों चीज़ें दी होती हैं, लाइक टाइम भी दे रखा है और MDM भी दे रखा है, ठीक है, तो हमें किसको सेलेक्ट करना है। हमें सबसे पहला कंफ्यूजन यही रहता है कि हम किसको सेलेक्ट करेंगे। तो देखो गाइस, अगर टाइम भी दे रखा है और MDM भी दे रखा है तो हम दोनों में से उसको कोड करेंगे जो हाईएस्ट होगा। मान लो हमारे सिनेरियो में क्या है, MDM दे रखा है कम, ठीक है, और टाइम दे रखा है ज़्यादा, तो हम वहाँ पे क्या है, टाइम के अकॉर्डिंग जो हमारा MDM होगा उसको सेलेक्ट करेंगे। यही यहाँ पे मैंने गिवन है। अगर हमारा टाइम ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू MDM तो हम क्या करेंगे, हम टाइम के अकॉर्डिंग कोड करेंगे, ठीक है। अगर हमारा MDM ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू टाइम, ठीक है, तो हम MDM के अकॉर्डिंग कोड करेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको पता होना चाहिए कि दोनों चीज़ें अगर सिनेरियो में दी हुई हैं, जो भी हाईएस्ट होगी as per that we have to code the appropriate code, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब एक और चीज़ है इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट, वो है हमारी प्रोलॉन्ग सर्विस से रिलेटेड, ठीक है। प्रोलॉन्ग सर्विस में क्या है कि हम जो कोड यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं 99417, ठीक है। वो हम जब यूज़ करते हैं जब हमारा जो कोड है, लाइक जैसे 99215 है, उसकी जो कोड रेंज है वो क्या है, 40 मिनट से लेके 54 मिनट तक, ठीक है। तो इस मिनट में तो हमारा जाएगा 215 वाला। अगर हमारा यहाँ पे 55 मिनट होगा तो हम क्या करेंगे, अपना जो हमारा कोड है हाईएस्ट वाला 99215 के साथ में, अगर वो हमारा हॉस्पिटल विजिट है उसके साथ में हम क्या कोड करेंगे, हम ये प्रोलॉन्ग सर्विस कोड करते हैं जो कि हमारा क्या होता है 99417, ठीक है। और इसके नीचे आपको गाइडलाइन भी गिवन है गाइस कि किस कोड के साथ में हम ये वाला कोड कोड कर सकते हैं, तो आप ये चीज़ चेक कर लीजिएगा, ठीक है। नीचे दे रखा है no need to check history and exam, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। पहले हम इस चीज़ को चेक करते थे, बट आज के टाइम पे हम इन चीज़ों को चेक नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा केवल आज के टाइम पे जो रिक्वायरमेंट है वो MDM का है कि MDM हम पता करेंगे कि कौन सा MDM है, अगर केवल MDM गिवन है तो, ठीक है। अगर टाइम है तो मैंने आपको बता दिया आपको क्या चीज़ चेक करनी है, ठीक है।
दूसरी चीज़ गाइस इसमें यह है कि मान लो अगर आपको MDM निकालना नहीं आता है तो मैंने इसका एक वीडियो बनाया है, ई एन एम की प्लेलिस्ट में जाके आप चेक कर सकते हो कि क्या गाइडलाइन, वहाँ पे मैंने इसका एक वीडियो बनाया है डिटेल में, ठीक है। वहाँ आपको पता चल जाएगा कि कैसे आप MDM को फाइंड आउट करोगे, ठीक है। अब हम इसके कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं जिससे क्या है आपको बेटर आइडिया लगेगा कि कैसे क्वेश्चंस को हम ईजिली सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। देखो गाइस पहला क्वेश्चन देखो, पहला क्वेश्चन आपने पढ़ा। पहले क्वेश्चन में क्या है, जो पेशेंट है वो आया है किसके पास में, प्राइमरी केयर फिजिशियन के पास में, ठीक है। देखो प्राइमरी केयर फिजिशियन के पास में आया है, प्रॉब्लम के साथ में, हाइपरटेंशन के साथ में, ठीक है। उसके जो फिजिशियन ने क्या किया है, यहाँ पे MDM वो दिया है लो, ठीक है। हमारा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या था, MDM, हमारा MDM यहाँ पे क्या हो गया, लो। ये सब चीज़ें पता चल गई। अब यहाँ पे देखो इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, यहाँ पे क्या है, टाइम भी दे रखा है। टाइम कितना दे रखा है, 45 मिनट्स, ठीक है। अब हमें दोनों चीज़ें पता चल गई, हमारा MDM क्या है यहाँ पे लो है और हमारा टाइम क्या है यहाँ पे 45 मिनट्स। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दोनों चीज़ें हमारे सिनेरियो में गिवन होंगी तो जो हमारा हाईएस्ट होगा उसके according we have to code. यहाँ पे हमारा लो MDM दे रखा है और टाइम दे रखा है 45 मिनट, ठीक है। अब सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि हमारे यहाँ पे पेशेंट कौन सा है, हमारा पेशेंट है ये एस्टेब्लिश्ड। वो कैसे, क्योंकि वो अपने प्राइमरी केयर फिजिशियन के पास में आया है, मतलब ये अपना जो मेन डॉक्टर होगा उसका असिस्टेंट है, इसीलिए हमारा यहाँ पे क्या है, ये हमारा किस में आएगा, established patient में। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। दोनों चीज़ें हमें पता चल चुकी हैं कि हमारा क्या है, लो MDM है और 45 मिनट्स क्या है हमारा टाइम, ठीक है। अब देखो पहला ऑप्शन देखो, इसमें दे रखा है 99215, ठीक है। अगर आप 99215 में देखोगे तो इसमें जो टाइम दे रखा है वो कितना दे रखा है, 40 टू 54 मिनट, ठीक है। और हमारे सिनेरियो में क्या टाइम दे रखा है, 45 मिनट्स दे रखा है, ठीक है। अब हम इस कोड को भी रख लेते हैं, ठीक है। अभी दूसरा देखो 99215, उसके साथ में दे रखा है प्रोलॉन्ग सर्विस कोड 99417, ठीक है। मैंने आपको बताया था प्रोलॉन्ग सर्विस कोड हम किसके साथ में कोड कर सकते हैं और कब कोड करेंगे, ठीक है। तो आप प्रोलॉन्ग सर्विस कोड में जाके अगर चेक करोगे तो वहाँ टाइम दे रखा है कि ये वाला हम कोड कब कोड करते हैं। ये वाला हम कोड जब करेंगे जब हमारे सिनेरियो में 55 मिनट्स होगा मिनिमम टाइम, ठीक है, जब हम कोड करेंगे। बट हमारे सिनेरियो में कितना टाइम दे रखा है, 45, तो इसको हम डायरेक्टली एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। अब सी ऑप्शन दे रखा है 99213। अब ये 99213 में क्या है, हमारा जो MDM है वो लो है, ठीक है, 99213 में, ठीक है। अब देखो इसको भी हम अभी रख लेते हैं। अब हमारा ऑप्शन डी है वो है हमारा 99213 और 99403, ये तो हमारा डायरेक्ट आप एलिमिनेट कर सकते हो, ये हमारा राइट आंसर नहीं होगा, ठीक है। देखो जो हमारा टाइम है 45 मिनट्स वो किस कोड के अंडर में आ रहा है, वो आ रहा है 215 के अंडर में। मैंने आपको बताया था जो भी हाईएस्ट होगा 213 के अकॉर्डिंग 215 हाईएस्ट है ना, तो हमारा यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। यहाँ पे हम किसके अकॉर्डिंग कोड करेंगे, टाइम के अकॉर्डिंग। क्यों? क्योंकि हमारा टाइम यहाँ पे ज़्यादा है, ठीक है, यही मैंने आपको बताया था पहले, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं गाइज, I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे क्या है, 25 year old female presented to the physician office complaining persistent abdominal pain. This patient is new to this practice and this physician, मतलब न्यू है, मतलब कि ये हमारा कौन सा पेशेंट हो गया, New पेशेंट, ठीक है।
New patient हो गया, पहली चीज़ हमें पता चल गई। देखो यहाँ पे मेंशन है ना, पहली चीज़ हमारा क्या है, New patient हो गया। दूसरी चीज़ क्या है, MDM यहाँ पे क्या है, मॉडरेट, ठीक है, ये हमें पता चल गया, ठीक है। तीसरी चीज़ क्या है, जो टाइम दे रखा है यहाँ पे वो दे रखा है सिक्सटी मिनट, ठीक है। अब हमारा MDM हो गया मॉडरेट, टाइम हो गया सिक्सटी मिनट और पेशेंट हो गया हमारा न्यू, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अपनी कोड रेंज पे, ठीक है। देखो option A B C and D, इसमें ऑप्शन बी और डी को आप डायरेक्ट एलिमिनेट कर सकते हो। वो कैसे, क्योंकि ये ऑप्शन बी और जो डी है वो किसके लिए आते हैं, वो आते हैं एस्टेब्लिश पेशेंट के लिए, तो इनको हम डायरेक्टली एलिमिनेट कर सकते हैं। अब हमारे पास बचा option A and option C, ठीक है। अगर आप ऑप्शन ए देखोगे नाइन नाइन टू जीरो फाइव, ठीक है, अब ये हमारा किसके लिए आता है, New patient के लिए आता है। टाइम कितना दे रखा है, सिक्सटी टू सेवेंटी फोर मिनट, ठीक है। और जो हमारा कोड है नाइन नाइन टू जीरो फोर, उसमें जो हमारा MDM है वो क्या है, मॉडरेट। गाइस यहाँ पे क्या है, हमने जो पहला क्वेश्चन सॉल्व किया था उसके अकॉर्डिंग ही हमें यहाँ पे भी चेक करना है, मतलब कि हमें हाईएस्ट के अकॉर्डिंग कोड करना है। अब हमारा MDM हम देखेंगे तो उसके अकॉर्डिंग हमारा कोड आना चाहिए नाइन नाइन टू जीरो फाइव, और अगर हम टाइम देखेंगे तो उसके अकॉर्डिंग हमारा कोड आना चाहिए नाइन नाइन टू जीरो फाइव। अब दोनों में हाईएस्ट कौन सा है, दोनों में हाईएस्ट है हमारा नाइन नाइन टू जीरो फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे वही हमारा राइट आंसर होगा। जैसा कि मैंने आपको सबसे पहले बताया था, जो भी हाईएस्ट होगा उसके according we have to code. तो हम ऑप्शन सी को भी एलिमिनेट कर सकते हैं, राइट आंसर है हमारा ऑप्शन ए, ठीक है। अभी हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपने पढ़ा होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लिया। अब देखो इसमें क्या है, 45 ईयर ओल्ड एस्टेब्लिश, सबसे पहली चीज़ है established patient है, ठीक है। दूसरी चीज़ देखो इसमें कहीं हमारा MDM तो नहीं दे रखा, देखो यहाँ पे MDM दे रखा है हमारा क्या, मॉडरेट, ठीक है। अब देखो यहाँ पे टाइम तो गिवन नहीं है। अब हमें क्या चीज़ चेक करना है, हमें चेक करना है कि हमारे ऑप्शन में कौन कौन सा कोड है, ठीक है। हमें सबसे पहली चीज़ पता चल गई हमारा एस्टेब्लिश पेशेंट है, दूसरी चीज़ हमें पता चल गई हमारा MDM यहाँ पे मॉडरेट है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग हम कोड करेंगे, ठीक है। देखो ऑप्शन सी एंड डी को आप डायरेक्ट एलिमिनेट कर सकते हो, ये किसके लिए आते हैं, New patient के लिए, ठीक है। अब हमारे पास बचा option A and option B, ठीक है। अब हम देखेंगे कि जो हमारा कोड है नाइन नाइन टू वन फोर और नाइन नाइन टू वन फाइव किसमें हमारा MDM मॉडरेट होता है, हम उसी को सेलेक्ट करेंगे, वही हमारा राइट आंसर होगा, क्योंकि हमारे सिनेरियो में क्या है, MDM यहाँ पे मॉडरेट दे रखा है, केवल हमें MDM देखना होगा, ठीक है। अगर आप कोड देखोगे नाइन नाइन टू वन फोर, ये किसके लिए आता है, ये आता है हमारा मॉडरेट MDM के लिए, ठीक है। देखो यहाँ पे गिवन है ना moderate level of MDM decision, तो हमारा राइट आंसर यहाँ होगा ऑप्शन ए, ठीक है गाइस। बी ऑप्शन को हम यहाँ पे डायरेक्ट एलिमिनेट कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे MDM हमारा हाई होगा, ठीक है। हमारा जो राइट आंसर है वो ए हो गया। I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे हम इन क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर पा रहे हैं। अभी हम अपना एक और क्वेश्चन देखते हैं जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन रहने वाला है इस टॉपिक में, ठीक है। हाँ, देखो लास्ट क्वेश्चन पढ़ो, लास्ट क्वेश्चन आपने पढ़ लिया होगा। अब देखो इसमें हमें सबसे पहले ये देखना है कि हमारा क्या क्या चीज़ें गिवन है, ठीक है। सबसे पहले हम देखेंगे ये हमारा एस्टेब्लिश पेशेंट है कि New पेशेंट है, ठीक है। तो देखो पहली लाइन में लिख रहा है she makes an appointment to see doctor Lung for a initial visit. तो इनिशियल विजिट हो रहा है मतलब हमारा New पेशेंट हो गया ये, ठीक है। मतलब कि हमने एक चीज़ पता कर ली, New पेशेंट हो गया, ठीक है। अब दूसरी चीज़ इसमें क्या है, हमारा टोटल टाइम जो स्पेंड हुआ है वो हुआ है थर्टी मिनट, ठीक है। ये चीज़ देख ली हमने।
हमने दो चीज़ पता कर ली, हमारा इनिशियल विजिट है मतलब कि न्यू पेशेंट है, और टोटल टाइम है वो थर्टी मिनट है। अब हम अपने कोड पे आ जाते हैं। देखो option A B C D, ठीक है। अगर आप ऑप्शन सी और डी देखोगे, है ना, जो हमारा कोड है नाइन नाइन फोर वन सेवन, ठीक है, ये हमेशा हम किसके लिए कोड करते हैं, ये कोड करते हैं हम टू वन फाइव के साथ में, ठीक है। बट यहाँ पे टू वन फोर के साथ में दे रखा है, डायरेक्ट एलिमिनेट कर सकते हो, ठीक है। नाइन नाइन टू जीरो थ्री के साथ में भी हम इसको कोड नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि इसको हम हमेशा हाईएस्ट के साथ में कोड करते हैं। हमारा जो कोड है नाइन नाइन टू जीरो फाइव या फिर नाइन नाइन टू वन फाइव, तो ये इनके साथ ही हम कोड करेंगे इस कोड को। तो based on that you can eliminate option C and D. अभी आपके पास होता है option A and option B, ठीक है। अब यहाँ आप क्या चीज़ चेक करोगे, आप देखोगे किसमें अपना टाइम मैच कर रहा है, ठीक है। हमारा टोटल टाइम क्या है यहाँ थर्टी मिनट, ठीक है। जो हमारा कोड है नाइन नाइन टू जीरो टू, उसमें जो टाइम रेंज है वो है फिफ्टीन टू ट्वेंटी नाइन मिनट, ठीक है। तो इस बेस पे हम इसको एलिमिनेट कर सकते हैं। जो हमारा कोड है नाइन नाइन टू जीरो थ्री, इसमें जो टाइम है हमारा कितना है वो है थर्टी मिनट से लेके फोर्टी मिनट, और हमारे सिनेरियो में कितना टाइम दे रखा है टोटल थर्टी मिनट, जो कि हमारा इस कोड के अंदर आता है। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हम इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है गाइस। तो गाइस आज की वीडियो में केवल इतना ही। If you like my video please hit the like button, share and subscribe my channel.